मैबुबा मुफ्ती ने एक त्वीट किया है ये त्वीट जो है उन्होंने कल के दिन किया जिसके बाद एक विवाद वो सामने आ रहा है बाजपा इस त्वीट को आडए हाथों ले रही है पहले ही बाजपा तीखा रुक अपनाए हुए है चाहिए नैश्यल कॉंफरेंस का का यानिस उत्र के का मैंटुफेस्ट हो इसमें दिखा शुए कि अपने केंपेशन को जो है वह solidarity रहेगी वो जो martyrs हैं अगर बात करें जिनकी जो शहीद हुए हैं लेबानन और गाजा के अंदर especially हसनान नासुरूला की बात की जा रही है इसमें वो उनकी शादत पर एक दिन का campaign जो है दुख की गड़ी उन पर चल रही है उसके लेकर मेरा जो संपिती है वो उनके साथ है और मेरी जो solidarity है वो उन शहीदों के साथ है जिन्हों ने उसमें जान गवाई है तो अब आप सोचिए कि पीडिपी चीफ का ये ट्वीट जो है वो किस तरिके से लिया जाएगा Palestine के अंदर जो आतंकियों को जो है जिसलिके से इसराइल वहाँ पर जो है missile attack जिनकी जान गई है उसके उनकी जान को वो शादत कह रही है और वो कह रही है कि उनकी शादत पर जो है मैं अपना जो एक दिन का जो campaign है इसे फिलहाल जो है वो cancel कर रही हूँ तो बाजपा तो पहले से ही तीखा और रुख जो है वो अपनाए हुए है और तीखा हमला जो है इस alliance पर और PDP पर कर रही है कि वो कह रही है कि जिसलिके से PDP जो है यह कह रही है manifesto में कि हम cross border जो trade है वो खोलेंगे पाकिस्तान से बात करने का रास्ता खोलेंगे बाकी वो पाकिस्तान के साथ होती थी वो खोली चाहिए और लगातार पाकिस्तान का राग लापती है PDP और NC बाजपा यह लगातार कहती हुए और लगातार यह कहा जा रहा है कि यह alliance जो है और जो PDP जो है यह अलगावाद और आतंकवाद को बढ़ावा देने वाली पार्टियां है और जिसरीके से पाकिस्तान समर्थन कर रहा है इस alliance को और 355 से जो abrogation हुआ है उसे restore करने के लिए पाकिस्तान कहा रहा है कि हम सेम पेज पर हैं और यह पार्टियां यहाँ पर कहा रही है कि उन्ने restore किया जाएगा हम भी उड़के साथ कड़े हैं यह कहना है पाकिस्तान के रक्षा मंत्री और पाकिस्तान के परदान मंत्री का तो आप खुद सोचिए कि पीडीपी चीफ मुफ्ती स्रीके से ट्वीट करेंगी तो उसे किस लिया जाएगा इससे में चुनावों का दोर चल रहा है और पैलिस्तीन के अंदर मारे के लोग जो आतंकी हैं उनकी जो मोत एक दिन का कैंपेंग जो हैं उसे कैंसल किया रहा है यह पहली बार नहीं है पहले भी कई बार चाणवों का केंदर रहा है लेकिन एक बार फिर से इस सामने आया है इस प्वीट ने जो है चर्चावों का बज़धार गरम कर दिया और इस समय पॉलिटिकल राहे नेटा जो इस समय सता के लोग हैं वो इस समय BGV के अगर बात करें तो वो तीखा रुख जो है वो PDP पर अपनाएंगे आपको क्या लगता है अपनी एक्वेट सेक्शन में रखी कर वीडियो जैसा शेयर करिएगा तो रखे साथ शुवम लंगे बहुत एक्स्परेस करिए